नमस्कार दोस्तों, DULLB 2025 की जो एडमिशन है वो कंप्लीट हो चुकी है। स्पॉट राउंड्स हो चुके हैं, आ, पहले तीन राउंड्स हो चुके हैं और कॉन्ग्रेचुलेशंस जिन सब बच्चों को सीट मिल चुकी है। All the very very best, आपकी थ्री ईयर जर्नी बहुत अच्छी रहने वाली है। लेकिन this video would be all about जिन बच्चों को अनफॉर्चुनेटली DULLB 2024 में सीट नहीं मिली। दोस्तों, पहली चीज़ मैं आप सबको ये कहना चाहता हूँ कि दिल छोटा करने वाली बात बिल्कुल भी नहीं है। ये कोई आप जॉब की एंट्रेंस, आप एसएससी, यूपीएससी वो फेल नहीं किए, या फिर ऐसा नहीं है कि उसमें आपको जगह नहीं मिली कि ये क्लियर कर देते और डायरेक्ट पोस्टिंग थी, डायरेक्ट सैलरी थी, ऐसा कुछ नहीं था। ये जस्ट एक एंट्रेंस थी, किसके लिए? LLB लॉ एंट्रेंस थी। चलो मानता हूँ हो सकता है डीयू में सीट ना मिली हो, हो सकता है बीएचयू में सीट ना मिली हो, लेकिन that is completely fine, trust me. आपको फोकस करना है वो ये है एलएलबी। आपको गोल से नहीं भटकना है। गोल आपका डीयू में जाना नहीं है, गोल आपका एक अच्छा लॉयर बनना, एक अच्छा एडवोकेट बनना, एक अच्छे जज बनना। आपका गोल ये है, ना कि ये है कि डीयू में बस मैं you know आ जाऊँ या फिर बीएचयू में आ जाऊँ। मैंने बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे देखे हैं जो डीयू से ग्रेजुएट हुए हैं, बीएचयू से ग्रेजुएट हुए हैं, एनएलयू से ग्रेजुएट हुए हैं, बहुत प्रेस्टीजियस यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएट हुए हैं, लेकिन तब भी वो कुछ भी नहीं कर रहे, क्योंकि उन्होंने स्किल डेवलप नहीं किया, उन्होंने अपने ऊपर काम नहीं किया, उन्होंने हार्ड वर्क नहीं किया, उनके अंदर पेशेंस नहीं थी, उन्होंने बिल्कुल भी स्मार्ट वर्क नहीं किया, जिस रीज़न के कारण चाहे वो डीयू में थे, चाहे वो बीएचयू में थे, चाहे वो किसी और यूनिवर्सिटी में थे, ऐसे एक्स वाई जेड जिनके बहुत बड़े बड़े नाम हैं, लेकिन उन्होंने लाइफ में अच्छा परफॉर्म नहीं किया। और उसका सबसे बड़ा रीज़न यही कि उन्होंने इस डिग्री एलएलबी की जो डिग्री है, लॉ की जो डिग्री है, ना तो जब डिग्री कर रहे थे तब कोई हार्ड वर्क किया, ना उसके बाद किया, जिस रीज़न के कारण उन्होंने कहीं से भी लॉ किया हो, डजेंट मैटर। लेकिन मैं ऐसे लोगों को भी बहुत ज़्यादा जानता हूँ जिन्होंने और यूनिवर्सिटी से, हो सकता है वो प्राइवेट यूनिवर्सिटी हो, हो सकता है वो स्टेट यूनिवर्सिटी हो, जिन्होंने लॉ किया, लेकिन वो आज के टाइम पे बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, बहुत अच्छा एप्लीकेशन में, जुडिशरी में बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। मतलब ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि अगर आपका बाय चांस अनफॉर्चुनेटली किसी रीज़न के कारण डीयू में इस साल रह गया या फिर बीएचयू में इस साल रह गया तो आपकी life is all end up, या फिर आप ऐसा कह सकते हैं कि लाइफ में कुछ और बचा नहीं कि हमारा तो यार एंट्रेंस ही नहीं हुई। This was just an entrance, just an entrance, उससे ज़्यादा कुछ भी नहीं था। इवेंचुअल जो हम सबका गोल है या आप सबका गोल है वो LLB करना है और LLB को इस तरह करना है कि आपका स्किल बहुत अच्छा हो जाए, आप लॉ को असली में अप्लाई कर पाएँ, आप लॉ को समझें कि एक्चुअली में क्या चीज़ें हैं, आप लॉ के लूप होल्स को समझें, आप लॉ को इम्प्लीमेंट कर पाएँ। ये अपना एक्चुअल टारगेट है, ना कि ये कि एक DU में जाना है, क्योंकि DU में जाने के बाद भी लाइफ ऐसी सेट नहीं है। ऐसे you know एक रियलिटी चेक आपको दूं तो चाहे आप DU में चले जाओ, कहीं भी XYZ बड़ी से बड़ी यूनिवर्सिटी में चले जाओ, लेकिन ऐसा नहीं है कि DU से द मोमेंट आप ग्रेजुएट हो गए और 1 लाख, 10 लाख, 50 लाख का पैकेज खड़-, लेके खड़े होंगी कंपनीज और जो आपकी आइए बैठिए अपनी कुर्सी पर और आपको सब पैसे दे रहे हैं, ऐसा नहीं होने वाला, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इवेंचुअली अगर आप अपने अंदर स्किल डेवलप करेंगे तो आपको कुछ मिल जाएगा, नहीं करेंगे तो नहीं मिलेगा, चाहे आप किसी भी यूनिवर्सिटी से पढ़े हों। सो, इस वीडियो में मैं जो मोस्टली आंसर करने वाला हूँ वो ये कि क्या आपको ड्रॉप की तरफ जाना चाहिए या नहीं। पहली चीज़ दोस्तों जो मैं आपको कहना चाहता हूँ, आप अपने आप को पहले तो, अ, you know एक क्राइटेरिया बनाइए। एज का क्राइटेरिया हो सकता है, आपकी फाइनेंशियल कंडीशंस का क्राइटेरिया हो सकता है, आपकी किसी भी ऐसी और चीज़ का क्राइटेरिया हो सकता है, हो सकता है टाइम का क्राइटेरिया हो। पहले तो आप देखिए कि आपकी फाइनेंशियल कंडीशंस कैसी हैं। क्या अगर आप एक साल ड्रॉप लेते हैं तो क्या आप उस चीज़ को अफोर्ड कर पाएंगे कि आपको you know एक ऐसी ऐसी सिचुएशन ना हो कि जल्दी से जल्दी जॉब पे जाना और अर्निंग स्टार्ट करनी है, आप कहीं ऐसी कोई सिचुएशन में ना हो। या फिर कई कई बारी क्या होता है कि, अ, you know किसी मैटर के कारण, किसी रीज़न के कारण हमें जल्दी से जल्दी अपनी पढ़ाई ख़त्म करके कुछ और काम करने होते हैं। तो उस चीज़ को आप पहले तो अपने माइंड में रखिए। एज इस, इस चीज़ में कोई क्राइटेरिया नहीं है। मतलब एग्जांपल के तौर पे कि अगर आप इस मोमेंट पे भी 24 के भी हो चुके हैं या फिर आप ट्वेंटीज़ की एज में भी हैं, मैं कहता हूँ थर्टीज़ की एज में भी हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स DU में ऐसे हैं जो थर्टीज़ की एज में हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स फोर्टीज़ की एज में भी हैं। एज लॉ में कहीं पे भी LLB में या कोई भी ऐसे कोर्स में, पोस्ट ग्रेजुएशन के कोर्स में मैटर नहीं करती। सो एज तो क्राइटेरिया है ही नहीं। लेकिन हाँ, अगर आपको ऐसा लगता है कि नहीं यार अभी मुझे यंग एज में ही पढ़ना है और मैं नहीं चाहता कि you know कि मैं थर्टीज़ में जाके फिर लॉ करूँ और फोर्टीज़ में करूँ कि तब तो ना मेरे पास एनर्जी रहेगी ना मेरे पास रिसोर्सेज रहेंगे, रहेंगे, तो मैं जल्दी से जल्दी कर लूँ। अगर आप इस क्राइटेरिया में तो ठीक है, फिर एज क्राइटेरिया आप ले सकते हैं। और कईयों को ये भी है कि नहीं, ग्रेजुएशन is sufficient, जिस भी फील्ड में मैंने ग्रेजुएशन की है वो सफिशेंट है, मैं उसी के बेसिस पे जॉब लूँगा और ये जो 3 साल हैं, जो 3 साल LLB करूँगा, you know ये मैं कहीं और यूटिलाइज़ कर लूँगा, ये मैं, अ, UPSC की प्रिपरेशन करने के लिए यूटिलाइज़ कर लूँगा, SSC के लिए कर लूँगा, या XYZ कोई भी और एग्ज़ाम अगर आप करना चाहेंगे तो मैं उसकी प्रिपरेशन में लगा दूँगा। सो, कमिंग टू द पॉइंट कि ड्रॉप करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, अगर आप इन सब क्राइटेरियाज़ के बारे में सोच लिया है और आपको लगता है कि यस एक साल का ड्रॉप मैं अफोर्ड कर सकता हूँ, फाइनेंशियली भी, टाइम वाइज भी, एज वाइज भी, रिसोर्सेज वाइज भी, तो एक साल का drop is quite like relevant, समझ आता है, वो आप जस्टिफाइड है, एक साल का ड्रॉप ले सकते हैं। और एक साल मतलब मैं इससे ज़्यादा तो कभी भी किसी को भी नहीं एडवाइस करता। मुझे एक स्टूडेंट मिले थे, उन्होंने दो तीन साल का ड्रॉप लिया just to come for D U, और मैंने उन्हें कहा कि जितने साल आपने ड्रॉप कर लिए इतने साल में तो आपकी डिग्री आ जाती है अभी तक एलएलबी की, और अभी आप प्रैक्टिस कर रहे होते हैं जहाँ पे सिर्फ आप सिर्फ इस पे फोकस कर रहे हैं कि मैं डीयू में जाऊँ, और इतना कुछ मतलब है नहीं जितना आप सोच के बैठे हैं। सो वन ईयर का ड्रॉप येस आप ले सकते हैं। जैसे एग्जांपल के तौर पे अभी 2024 है, तो आपका अगर आप ड्रॉप ईयर देखा जाए 2024, तो आप आगे 2025 में अपेयर होंगे सीयूईटी के बैच में। ठीक, देखिए सीयूईटी का बैच 2025 का आप जैसे जानते ही हैं, हमने स्टार्ट किया हुआ है अपने ऐप लर्निंग एज के ऊपर, आप वहाँ पर क्लासेस देख सकते हैं, उसे ज्वाइन कर सकते हैं। हम पूरा इन डेप्थ सीयूईटी पढ़ा रहे हैं, उसके बारे में पढ़ा रहे हैं, मॉक टेस्ट ले रहे हैं, मतलब क्लासेस ले रहे हैं, आपको बहुत सारा फ्री कंटेंट मिल जाएगा, पीडीएफ नोट्स ले रहे हैं, लाइव क्लासेस हैं, रिकॉर्डेड क्लासेस हैं विद अनलिमिटेड एक्सेस। सो आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं अगर आपको ठीक लगे, मतलब ड्रॉप के टाइम पे अगर आप ये करना चाहें तो आप ड्रॉप पे टाइम पे इसे ज्वाइन कर सकते हैं। और साथ साथ बैच के साथ साथ, मतलब यहाँ तो आप प्रिपरेशन अपनी पूरी शुरू रखें जो कि हमारे साथ भी आप कर सकते हैं। बैच के साथ साथ मैंने बहुत वीडियोस में बताया कि वन ईयर डिप्लोमाज होते हैं, बहुत जगह आपको मिल जाएंगे। One year six six months diploma IGNOU से मिल जाएगा, एक कनॉट प्लेस में एक यूनिवर्सिटी है, वहाँ पे वहाँ से मिल जाएगा, कॉलेज है, बहुत अच्छा कॉलेज है, I L I something, वहाँ से आपको ऐसे डिप्लोमाज मिल जाएंगे वन ईयर के, जो आफ्टर ग्रेजुएशन होते हैं लॉ फील्ड में, I P R में हो सकता है, किसी और फील्ड में हो सकता है। तो आप ये जो आप वन साल ड्रॉप, One Year Drop ले रहे हैं, ये आपका वेस्ट नहीं होगा। एक प्लस अगर I am assuming कि शायद आप बैच ले लें या फिर आप सेल्फ स्टडी भी करें, कोई दिक्कत नहीं। तो एक तो आप CUET की प्रिपरेशन चल रही है, ठीक है, वो आप कर ही रहे हैं प्रिपेयर। दूसरा आपका ये वन ईयर डिप्लोमा है, सिक्स मंथ्स के दो डिप्लोमाज भी चल रहे हैं। तो जो वन ईयर आप ड्रॉप लेंगे वो वेस्ट बिल्कुल भी नहीं होगा, उसे मैं वेस्ट की कैटेगरी में बिल्कुल भी कंसीडर नहीं करूँगा, वो बिल्कुल सही होगा और यूटिलाइज ही होगा टाइम, ठीक है। अगर आप बाय चांस ऐसी you know situation में है कि नहीं सर ड्रॉप ले नहीं सकते, हमें तो अभी एनरोल होना है किसी भी का you know आ, कुछ भी हो लेकिन हमें एनरोल होना है, तो guys go for state universities. आप जिस भी स्टेट में हैं, हो सकता है आप पंजाब से हो, हो सकता है आप हरियाणा से हो, यूपी से देख रहे हो, बिहार से देख रहे हो, झारखंड से देख रहे हो, एमपी से देख रहे हो, महाराष्ट्र से देख रहे हो, जहाँ मर्ज़ी, लेकिन जो आपकी स्टेट की यूनिवर्सिटीज़ हैं, जैसे ये तो सेंटर की यूनिवर्सिटीज़ हो गई, दिल्ली यूनिवर्सिटी, BHU, उसके बाद स्टेट की यूनिवर्सिटीज़ आती हैं। तो आप अभी अगर आपके पास टाइम है तो आप स्टेट यूनिवर्सिटीज़ में एनरोल हो जाएं, क्योंकि मैं बार बार ये बात कह रहा हूँ कि eventually it's all about LLB, ठीक है, eventually it's all about law की डिग्री, वो आपको आनी चाहिए, ठीक है। एक साल ड्रॉप अगर नहीं लेना चाहते तो मैं उस सिचुएशन में आपको ये you know बता रहा हूँ। अगर स्टेट की यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन मिलती है तो ले लीजिए, आंखें बंद करके ले लीजिए, ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। अगर यहाँ भी नहीं और आप इस सिचुएशन में फंस गए हैं कि मुझे तो किसी भी हालत में लेना ही लेना है, then go for private universities. लेकिन प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ का बस एक ही ड्रॉबैक रहता है, वो ये कि इनकी फ़ीस बहुत ज़्यादा होती है, बहुत, एज़ कंपेयर टू DU। अब DU की फ़ीस इस साल सेवन के हुई है पर ईयर, और यहीं अगर मैं इनकी बात करूं प्राइवेट में तो लैक्स ऑफ रुपीज़ एक साल की फ़ीस, बहुत ज़्यादा लाखों में। तो प्राइवेट का बस यही ड्रॉबैक है। सो, अगर आपको ऐसा लगता है कि नहीं मुझे बिल्कुल भी ड्रॉप नहीं लेना, ना मुझे स्टेट यूनिवर्सिटीज़ में मिल रही है और मैं अफोर्ड कर सकता हूँ, मेरे पास पैसा बहुत है, मैं पैसा पूरा पूरा अफोर्ड कर सकता हूँ, तो फिर आप प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ में जा सकते हैं। अगर आप प्राइवेट में, मतलब एमिटी यूनिवर्सिटी होगी दिल्ली में, जिंदल यूनिवर्सिटीज़ है, ओपी जिंदल यूनिवर्सिटीज़ है, ऐसे बहुत सारी प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ हैं। लेकिन वही मैं आपको बता रहा हूँ कि ड्रॉबैक पैसा है, पैसा बहुत ज़्यादा लग जाएगा। लेकिन हाँ, एक छोटा सा फ़ायदा ये देते हैं कि CUET PG के स्कोर पे, जो भी जितना भी आपका स्कोर है, मतलब थोड़ा रीजनेबल स्कोर होना चाहिए, उसके बेसिस पे आपको थोड़ी सी स्कॉलरशिप इन यूनिवर्सिटीज़ में मिल जाती है। थोड़ा सा वेव ऑफ कह लो, थोड़ा सा कम डिस्काउंट, मतलब ज़्यादा डिस्काउंट मिल जाता है प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ में। सो, इसको थोड़ा सा समराइज़ करता हूँ कि हमें क्या करना चाहिए। किसी भी रीज़न के कारण अगर आप state sorry CUET PG में, आप DU में, BHU में, सेंट्रल यूनिवर्सिटी में नहीं ले पाए, फर्स्ट चीज़ जो आपको करनी चाहिए, गो फॉर स्टेट यूनिवर्सिटी, जो अच्छी अच्छी स्टेट यूनिवर्सिटी जो आपके आसपास है। अगर ये नहीं है तो go for one year drop. और ड्रॉप में मैं आपको बता ही चुका हूँ, एक तो आप बैच में एनरोल हो सकते हैं या फिर आप अपना पढ़ सकते हैं, सेल्फ स्टडी कर सकते हैं। हम आपकी पूरी तरह इसमें हेल्प करेंगे, बैच में एनरोल होते हैं। दूसरा, आप साथ साथ वन ईयर डिप्लोमाज और या सिक्स मंथ्स के डिप्लोमाज जो है वो बहुत जगह मिल जाएंगे आपको, बहुत जगह और रीजनेबल प्राइजेस पर, कुछ ज़्यादा प्राइस नहीं है। तो वन ईयर डिप्लोमा आपका चलता जाएगा ताकि गैप ईयर कोई नहीं होगा, कोई भी गैप ईयर नहीं होगा, वो वन ईयर डिप्लोमा आप दिखा सकते हैं। और उसके बाद भी अगर आप उस कैटेगरी में बिलोंग करते हैं कि नहीं मुझे तो हर हालत में ही You know join करना ही करना, और मैं 2024 में ही ज्वाइन करना चाहता हूँ ताकि twenty five, twenty six, twenty seven में मेरी लॉ की डिग्री आ जाए किसी भी हालत में। मैं ट्वेंटी सेवन से आगे नहीं जा सकता। फिर आप प्राइवेट की तरफ देख सकते हैं। प्राइवेट की तरफ अगर आप देखते हैं, कंडीशन एक ही है, वो है पैसा। चाहे आप इनके हॉस्टल्स में चले जाएं, चाहे आप you know इनकी फ़ीस देख लें, चाहे आप कुछ भी देख लें, पैसा इज़ अनलिमिटेड, कोई लिमिट ही नहीं होगी जितना ये पैसा आपसे लेंगे। मतलब एक जो डिग्री, सेम डिग्री यार, हम सब ने सेम बार काउंसिल में एनरोल होना है कि दिल्ली बार काउंसिल में एनरोल हो जाए, हो सकता है कोई यूपी बिहार काउंसिल में एनरोल हो जाए, कोई पंजाब बार काउंसिल में एनरोल हो जाए। होना हमने इवेंचुअली बार काउंसिल में ही है, लेकिन डिग्री भी हमारे पास वही मिलनी है। लेकिन इसी डिग्री को लेने के बहुत सारे तरीके हैं। जैसे छोटी सी एग्जांपल से एक, एक चीज़ बताऊं कि मैं अमृतसर से दिल्ली आना आना चाहता हूँ, ठीक है, अमृतसर टू दिल्ली, ठीक है। अब दस बंदे हैं जिन्होंने अमृतसर से दिल्ली आना, ठीक है, दस बंदे। इसमें से एक बंदा ऐसा है जो शताब्दी ट्रेन में आया, उसके पैसे लगे ट्वेल्व हंड्रेड, ठीक है, शताब्दी ट्रेन में आया। एक बंदा जो फ्लाइट में आया उसके पैसे लगे फोर थाउजेंड। एक बंदा है जो नॉन एसी जर्नल में आ गया, उसके पैसे लगे वन फिफ्टी रुपीज़ या हंड्रेड रुपीज़। एक बंदा जो खुद की टैक्सी करके आया, हो सकता है उसके पैसे लगे फाइव थाउजेंड। एक बंदा जो खुद की कार लेके आया, वो तो तेल तोल डाल के, टोल टैक्स डाल के एग्जांपल ले लेते हैं, उसके लगे पैसे लगे पैंतीस सौ। आ सब वहीं रहे हैं दिल्ली, सब दिल्ली ही आ रहे हैं अमृतसर से, सेम डिस्टेंस है, सेम टाइम है, सेम सब कुछ है, डिफरेंस सिर्फ इसमें आ रहा है, कोई कैसे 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 आ रहा है। आप भी इवेंचुअली आपने पहुंचना कहाँ है, एलएलबी। आपने करना क्या है, ग्रेजुएशन, किसमें, लॉ में। इवेंचुअल गोल आपका यही है। अब आप वो जैसे मर्जी कान पकड़ लीजिए, चाहे आप इधर से आ जाएं चाहे आप उधर से आ जाएं, मर्जी आपकी। बाकी मैं आपको यही कहूँगा कि आप अगर एक साल का ड्रॉप ले सकते हैं तो आप ले लीजिए। क्या करना है उस एक साल में मैंने आपको बता दिया। या तो बैच में एनरोल हो सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, और साथ में वन ईयर डिप्लोमा में तो आप हो ही जाना एट एनी कॉस्ट, वो तो आप डिप्लोमा तो करना ही करना। और स्टेट यूनिवर्सिटी में अगर आप होना चाहते हैं, वहाँ मिलती है तो ले लीजिए, प्राइवेट का पैसा अफोर्ड कर सकते हैं तो प्राइवेट में ले लीजिए। सो ये कुछ क्रक्स है दोस्तों अबाउट those जिनकी अनफॉर्चुनेटली इस साल एडमिशन नहीं हो पाई। बहुत टाइम से मैं ये वीडियो बनाना चाहता था, आप सबको कहना चाहता था, but due to some reasons बहुत ज़्यादा बिजी शेड्यूल चल रहा था, ये मैं वीडियो बना नहीं पाया टाइम पे। सो, मैं बस आप उन सब सभी बच्चों को जिनका फर्स्ट you know cut off में, सेकंड कट ऑफ में, थर्ड कट ऑफ में अनफॉर्चुनेटली डॉक्यूमेंट्स के कारण, मार्क्स के कारण नहीं सीट मिली, उन सबको मैं यही एडवाइस करूँगा जो मैंने इस वीडियो में कहा। और कोई आपका क्वेश्चन हो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख देना और Subscribe कर लेना टू Garry Amritsaria, वो सब आप जानते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं। और बैच हमारा चल रहा है, बहुत अच्छा चल रहा है, बहुत अच्छा रिस्पॉन्स है, स्टूडेंट्स रिस्पॉन्स कर रहे हैं, रिस्पॉन्ड काफ़ी अच्छा कर रहे हैं, और जल्दी से जल्दी आप भी एनरोल हो सकते हैं। और अगर आप उनमें से हैं जिसने एलएलबी के अंदर एनरोल कर लिया है, जहाँ सिर्फ जिसको कॉन्स्टिट्यूशन ही सीखना है उसका एक बैच अलग चल रहा है कॉन्स्टिट्यूशन का, उसमें सिर्फ और सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशन के रिकॉर्डेड क्लासेस चलती हैं, तो आप उसमें भी एनरोल हो सकते हैं। सो, इस वीडियो के लिए यही रखते हैं दोस्तों। थैंक यू सो मच यहाँ तक देखने के लिए और प्यार करने के लिए। अगर कोई भी क्वेश्चन हो feel free to ask. Thank you so much, नमस्कार।